आप देख रहे हैं the filmy news YouTube channel.
Bollywood actress Shilpa Shetty के पति Raj Kundra को सोमवार को मुंबई पुलिस ने पॉर्न फिल्में बनाने और उन्हें ऐप पर दिखाने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया। इस पूरे मामले में सिंगर Mika Singh ने इस पर रिएक्शन दिया है। Mika Singh ने दावा किया है कि उन्होंने राज का ऐप देखा है। सिंगर Mika Singh ने मुंबई में बात करते हुए अपना रिएक्शन शेयर किया है। Mika Singh ने Raj Kundra को बेहतर इंसान करार दिया और कहा कि उन्हें इस ऐप के बारे में ज़्यादा जानकारी नहीं है, लेकिन उन्होंने राज के अन्य ऐप में से एक को देखा है। मीका ने आगे कहा कि मैं तो वेट ही कर रहा हूं कि क्या होगा, चलते हैं देखते हैं, जो भी होगा अच्छा ही होगा। मुझे इतना नॉलेज नहीं है उनके ऐप के बारे में। मैंने एक ऐप देखी थी, वो सिंपल ऐप थी, ज़्यादा कुछ नहीं था उसके अंदर, इसलिए अच्छे के लिए उम्मीद करता हूँ, जो भी होगा अच्छा ही होगा। बता दें, इससे पहले ponam pandey ने भी अपनी प्रतिक्रिया दी थी। पूनम ने shilpa shetty के प्रति सहानुभूति जताई है। पूनम ने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक वीडियो शेयर किया है। वीडियो में पूनम कहती है, इस वक्त मेरा दिल shilpa shetty और उनके बच्चों के लिए दुखी हो रहा है। मैं सोच भी नहीं सकती कि शिल्पा किन हालातों से गुजर रही होंगी, इसलिए मैं इस अवसर का इस्तेमाल अपना ट्रॉमा हाईलाइट करने के लिए नहीं करूंगी। बस मैं एक चीज कहना चाहूंगी कि साल 2019 में मैंने Raj Kundra के खिलाफ पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई थी।
फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। बॉलीवुड और टेलीविजन की खबरों के लिए देखते रहिए the filmy news.